जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक महत्वपूर्ण वीडियो में। दो प्रमुख खबरें हैं। सबसे पहले है कि पूर्व सैनिकों को, साथ में पुलिस बल के जवानों को, अधिकारियों को निःशुल्क बस यात्रा सुविधा दी जा रही है। किस किस को लागू होगी इस वीडियो में जानेंगे। दूसरा एक्स से रिलेटेड एक खबर है। तो पहली खबर जो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, परिवहन निगम मुख्यालय लखनऊ की ओर से जारी किया गया है। हालांकि ये लेटर काफ़ी पहले जारी किया जा चुका है, लेकिन काफ़ी पूर्व सैनिकों को इसके बारे में अनभिज्ञता है। तो यहाँ पे आप हेडिंग्स देख सकते हैं कि वीरता पुरस्कार पुरस्कार से सम्मानित सैनिकों एवं पुलिस बल के जवानों को निःशुल्क बस यात्रा सुविधा प्रदान किए जाने के संबंध में है। और यहाँ पे बताया गया कि कौन-कौन से वीरता पुरस्कार से सम्मानित जवानों अधिकारियों को निःशुल्क बस सेवा प्रदान की जा रही है। परमवीर चक्र, अशोक चक्र, सर्वोत्तम युद्ध सेवा मेडल, परम विशिष्ट सेवा मेडल, महावीर चक्र, कीर्ति चक्र, उत्तम सेवा मेडल, अति विशिष्ट सेवा मेडल, वीर चक्र, शौर्य चक्र, युद्ध सेवा मेडल, उसके अलावा सेना मेडल, विशिष्ट सेवा medal, mention in despatches, chief of the army staff commendation card, इन सभी को निःशुल्क बस सेवा उत्तर प्रदेश के अंतर्गत लागू है। उसके अलावा chief of the naval staff commendation card और chief of the air staff commendation card वालों को भी यहाँ सुविधा अभी लागू कर दी गई है। पंद्रह नंबर पॉइंट के बारे में बताया गया है कि chief of the army staff commendation card का उल्लेख होने के फलस्वरूप मात्र थल सेना के कमेंडेशन कार्ड धारकों को ही निःशुल्क बस सेवा उपलब्ध हो पा रही थी और अभी यह सुविधा नौसेना एवं वायुसेना के सैनिकों अधिकारियों के उक्त कमेंडेशन कार्ड धारकों को निगम बसों में निःशुल्क बस यात्रा की सुविधा लागू कर दी गई है। अगली जो खबर है वह पूर्व सैनिकों के नाम से रिलेटेड है। एक्स सर्विसमैन शब्द को हटाने की तैयारी में है सरकार। एक्स सर्विसमैन की जगह अब एक्स सर्विस पर्सनल का इस्तेमाल होगा, केंद्र इस पर विचार कर रहा है। दरअसल पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट में एक याचिका दायर की गई थी एक पूर्व महिला अधिकारी के द्वारा, और उन्होंने कहा था कि एक्स सर्विसमैन शब्द पुरुष का संबोधन है, एक महिला को आप एक्स सर्विसमैन नहीं कह सकते। Punjab and Haryana high court ने रक्षा मंत्रालय को लेटर लिखा। रक्षा मंत्रालय ने फिर पंजाब और हरियाणा कोर्ट को रिप्लाई दिया कि केंद्र सरकार जल्द ही एक्स सर्विसमैन शब्द को संशोधित कर इसके स्थान पर एक्स सर्विसमैन पर्सनल का इस्तेमाल करने जा रही है। पटियाला की रहने वाली कैप्टन सुखबीर पाल कौर, जो कि सेवानिवृत्त हैं, उन्होंने याचिका हाई कोर्ट में दायर की थी और उन्होंने कहा कि वहाँ एक महिला है न कि पुरुष हैं, इसलिए उसके जैसे पूर्व महिला अधिकारियों को एक्स सर्विसमैन नहीं कहा जाना चाहिए। Punjab and Haryana high court ने केंद्र और रक्षा मंत्रालय को बताया कि एक्स सर्विसमैन शब्द जेंडर से प्रभावित है और ऐसे में जो नया शब्द अपनाया जाए वहाँ जेंडर न्यूट्रल होना चाहिए। याचिका पर केंद्र सरकार की ओर से बताया गया है कि अब एक्स सर्विसमैन शब्द को बदलकर एक्स सर्विसमैन पर्सनल करने का भी, करने पर विचार किया जा रहा है। इस संबंध में जल्द ही निर्णय ले लिया जाएगा। तो ये थी दो अपडेट, अभी तक इतना ही।